भड़काऊ भाषण देने वाला sharjeel imam गिरफ्तार हो गया है। पुलिस ने शरजील को bihar के जहानाबाद से गिरफ्तार किया है। आपको पता ही है कि किस तरह से पुलिस अलग अलग राज्यों में अलग अलग जगहों पर sharjeel imam को ढूंढ रही थी और bihar में जब वो नहीं मिला था उससे पहले उसके भाई को भी डिटेन किया गया था, हिरासत में लिया गया था पूछताछ करने के लिए। जब वहां घर पर पहुंचे थे तब पता चला कि sharjeel imam वहां पर नहीं था, लेकिन उसके घर पर उसके दो रिलेटिव्स मौजूद थे, एक उसका ड्राइवर था। उन सभी को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया था। ये तस्वीर आपको एक्सक्लूसिवली न्यूज़ चौबीस पर देखने को मिल रही है, गिरफ्तारी के बाद sharjeel imam की तस्वीर। हमारे साथ हमारे संवाददाता अमिताभ ओझा जुड़ गए हैं। अमिताभ, आखिर कितने बजे गिरफ्तारी हुई, कहां से मिला, किसके साथ था, क्या अकेला था ये उस वक्त?
देखिए, sharjeel imam की तलाश में लगातार छापेमारी थी और अभी जो मुंबई के दिल्ली क्राइम ब्रांच की जो टीम आई हुई थी जहानाबाद पुलिस के साथ मिलकर लगातार छापेमारी कर रही थी। और अभी करीब ढाई बजे करीब में जब पुलिस की टीम ने आज सुबह उसके भाई को और उसके ड्राइवर को हिरासत में लिया था और उसके बाद शरजील के एक दोस्त इमरान को हिरासत में लिया गया और उनसे मिली पूछताछ के बाद उसके गांव के बगल के गांव से उसकी गिरफ्तारी हुई है। उसके साथ ही कई जो, जो दोस्त जो उनके थे जिनसे वो लगातार संपर्क में था, वो काफी बड़ा सुराग पुलिस के हाथ लगा था और उसी की निशानदेही पे गिरफ्तारी हुई है।
क्या कुछ अभी बोला जब उसको गिरफ्तार किया गया? ये आखिर भाग क्यों रहा था? sharjeel imam की मां कह रही थी कि मेरे बेटे ने कुछ गलत नहीं किया और उसको पुलिस क्यों ढूंढ रही है, वो आखिर भागेगा क्यों पुलिस से? तो आखिर ये क्यों नहीं था अभी तक टच में?
देखिए, sharjeel imam लगातार तीन चार मोबाइलों का इस्तेमाल कर रहा था, जो दूसरे दूसरे का था उसमें एक मोबाइल उसके दोस्त का भी था और यही नहीं, वो लगातार दिल्ली में कई लोगों से संपर्क में था, अपने वकीलों से संपर्क में था और यही वजह है कि वो मीडिया के से बच रहा था। उनके भाई लगातार मीडिया में कह रहे थे कि वो कानून के सामने आत्मसमर्पण कर देगा और लगातार वो अपने जो लीगल एडवाइस ले रहा था और उनके आधार पर वो कार्रवाई कर रहा था। लेकिन इस बीच पुलिस को उसकी भनक लग गई और उसके बाद जो निशानदेही हुई थी, आज सुबह जब उसके ड्राइवर की गिरफ्तारी हुई और उसके बाद जब उसके अपने दोस्त को हिरासत में लिया गया तो सारी बातें सामने आ गई और जहां वो छुपा हुआ था और वहां से वो लगातार वो अपने लोगों से संपर्क में था, वहीं से उसे गिरफ्तार किया गया है। और अभी फिलहाल उसे लेकर जहानाबाद एस पी के दफ्तर में लाया जा रहा है और उसके बाद आगे की कार्रवाई करने के बाद दिल्ली पुलिस उसे उसे अपने साथ लेकर जाएगी।
यानी sharjeel imam कहां पर था उसकी लीड मिली है पुलिस को जब उसके ड्राइवर को हिरासत में लिया गया उससे पूछताछ के दौरान। शुक्रिया अमिताभ हमारे साथ जुड़ने के लिए।